अपने हाथों में गेंद को पकड़ें और फिर उसे धीरे से नीचे छोड़ दें। जब हम गेंद को अपने हाथों से छोड़ते हैं, तब उसकी चाल शून्य होती है और जैसे जैसे वो नीचे आना शुरू करती है, उसकी चाल बढ़ना शुरू हो जाती है। जितनी दूर तक वो गिरती है, उतनी वो अधिक गति से जाती है। हम ये कह सकते हैं कि गेंद त्वरण कर रही है। चलिए अब गेंद को ऊपर की दिशा में फेंकते हैं। ऊपर जाते समय गेंद की गति घटती जाती है। गति शून्य होने पर वो नीचे की ओर आने लगती है। चाल का कम होना भी एक प्रकार का त्वरण है। अगर हम गेंद को क्षैतिज दिशा में फेंके, हम देख सकते हैं कि धीरे धीरे उसका त्वरण किस प्रकार से लंबवत होना शुरू हो जाता है। त्वरण समय के साथ गति में आए बदलाव को कहा जाता है और वेग एक सदिश परिमाण है, अतः दिशा में बदलाव को भी त्वरण ही कहा जाएगा। गुरुत्वाकर्षण के कारण गेंद में त्वरण निर्माण हुआ। गुरुत्वाकर्षण गेंद को नीचे की ओर खींच रहा था, इसे गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण कहा जाता है। गुरुत्वाकर्षण के कारण होने वाले त्वरण को प्रभावित करने वाले घटक कौन से हैं? एक, वस्तुमान। दो, लगाया गया बल। तीन, हवा का प्रतिरोध। अगर हमने समान घनता वाले गेंद को कागज को लिया तो वे अलग-अलग चाल से गिरेंगे। गेंद का त्वरण कागज की तुलना में अधिक होगा। अगर कागज को थोड़ा तोड़ मरोड़ कर उसका एक गेंद बनाकर हमने उसे फेंका, तब मूल गेंद और इस कागज वाली गेंद का त्वरण समान रहेगा। जब हमने कागज को तोड़ मरोड़ कर उसका गेंद नहीं बनाया था, तब हवा का प्रतिरोध उसकी गति को कम करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा था। अगर हमने हवा के प्रतिरोध को निकालकर शून्यक में इसी प्रयोग को किया, तो दोनों वस्तुएँ समान त्वरण से नीचे आएँगी। आसानी से नीचे छोड़ देने पर वस्तु पर सिर्फ गुरुत्वाकर्षण का बल कम करता है और उस पर वातावरण में मौजूद हवा के प्रतिरोध का कोई असर नहीं होता है। गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण अर्थात जी का जो आमतौर से मूल्य माना गया है वो नौ पूर्णांक आठ दशमलव सेकंड वर्ग है, जो औसतन पृथ्वी की सतह पर समान रहता है। पृथ्वी पर रेखांश और अक्षांश के साथ इसमें परिवर्तन आता है। ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण अधिक मात्रा में पाया जाता है। वहीं दूसरी ओर विषुववृत्त पर यह तुलना में कम होता है। समुद्र सतह पर एवरेस्ट तुलना में अधिक होता है। इस सिमुलेशन मॉडल के जरिए हम प्रक्षेप्य गति में हवा के प्रतिरोध के बारे में समझेंगे।
50 ग्राम के गोल्फ के गेंद को एक तोप में से 15 मीटर प्रति सेकंड इस प्रारंभिक गति से छोड़ा गया है। 15 मीटर की ऊंचाई से वो गेंद छब्बीस पूर्णांक दो दशमलव दूरी पर ज़मीन को छूती है। उसे ज़मीन पर पहुँचने के लिए कुल एक पूर्णांक सात पाँच दशमलव समय लगा। इसमें हवा का प्रतिरोध नहीं था। अब हम हवा के प्रतिरोध के साथ गेंद को उसी प्रकार उछालते हैं। गेंद पहले की अपेक्षा थोड़ी कम दूरी पर गिरती है और उसे जरा अधिक समय लगता है। एक पूर्णांक सात आठ दशमलव सेकंड, जिसका कारण हवा का प्रतिरोध है। हमने अभी हवा के प्रतिरोध का गिरती हुई वस्तुओं पर होने वाला परिणाम देखा। हमारे गति की गणना के समय हम हवा के प्रतिरोध की ओर ध्यान नहीं देते हैं और हमें लगता है कि वस्तुएँ मात्र गुरुत्वाकर्षण के कारण ही नीचे गिरती हैं। शक्ति, जिस मात्रा में कार्य होता है या ऊर्जा के स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होती है या ऊर्जा एक प्रकार से दूसरे प्रकार की ऊर्जा में परिवर्तित होती है, उस मात्रा को शक्ति कहा जाता है। भौतिक संकल्पना के रूप में शक्ति के लिए दोनों बातों की आवश्यकता होती है। भौतिक प्रणाली में परिवर्तन और निर्धारित समय जिसमें यह परिवर्तन हो। यह कार्य की संकल्पना से थोड़ा अलग है, क्योंकि कार्य की संकल्पना में हम सिर्फ़ भौतिक प्रणाली में हुए परिवर्तन की बात करते हैं। मान लीजिए, अगर कोई व्यक्ति सीढ़ियों से कुछ वज़न ऊपर ढोकर ले जा रहा है, फिर ये काम करते समय वो सीढ़ियाँ चलकर भी चढ़ सकता है या फिर दौड़कर भी चढ़ सकता है। परंतु यदि उसे दौड़कर वस्तुएँ ऊपर ले जानी है तो उसे अधिक शक्ति की ज़रूरत होगी, क्योंकि इससे कार्य कम समय में पूर्ण होगा। शक्ति की इकाई वॉट है, अर्थात जूल प्रति सेकंड। शक्ति का परिमाण ऊर्जा बटा समय होता है। शक्ति की एसआई इकाई वॉट होती है, जो एक जूल प्रति सेकंड के बराबर होती है। शक्ति की इस इकाई का नाम Scottish mechanical engineer James Watt के सम्मान में दिया गया है। 1770 में भाप पर चलने वाले अधिक संशोधित इंजन का आविष्कार उन्होंने किया था। इलेक्ट्रिक बल्ब जिस मात्रा में विद्युत ऊर्जा को प्रकाश और उष्णता में परिवर्तित करता है, उसकी गणना वैट द्वारा की जाती है। यह 25 वैट का बल्ब है। इसका अर्थ होता है हर एक सेकंड में यह 25 जूल विद्युत विभवांतर को उष्णता और प्रकाश में परिवर्तित करता है। 60 वैट के बल्ब से प्रति सेकंड अधिक ऊर्जा परिवर्तित होती है और यह बल्ब अधिक उजाला भी देता है। जेम्स वैट द्वारा बनाया गया इंजन घोड़ों की जगह लेने वाला था। उन दोनों की तुलना करने का शक्ति एक मार्क था, इसीलिए एक हॉर्स पावर बराबर 746 वैट्स। गतिविधि। राम और श्याम पानी से भरी 10 किलो वज़न की बाल्टी एक मीटर तक उठाने का प्रयास कर रहे हैं।
कार्य कितना हुआ है यह देखने के लिए हम नीचे दिए हुए समीकरण का उपयोग करेंगे। Watt is equal to M G H. M का अर्थ है बाल्टी की घनता, जी का अर्थ है गुरुत्वाकर्षण के कारण होने वाला त्वरण, एच का अर्थ है ऊंचाई। अतः कार्य हुआ बराबर 10 गुणा नौ पूर्णांक आठ दशमलव गुणा एक, जो कुल मिलाकर अट्ठानवे जूल होता है। अगर राम एक सेकंड में बाल्टी उठाता है तो हम कह सकते हैं कि उसकी शक्ति अट्ठानवे वैट है। और अगर श्याम यही काम दो सेकंड में करता है तो हम कहेंगे कि उसकी शक्ति उनचास वैट है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि राम में श्याम से अधिक शक्ति है। याद रखें कि शक्ति वो मात्रा होती है जिसमें कोई और कुछ भी काम किया जाता है। चुनौती स्वीकार करें। मान ले कि आपका वजन 60 किलो है। आप 100 सीढ़ियां 28 सेकंड में समान वेग से दौड़ते हुए चढ़ रहे हैं। हर सीढ़ी की ऊंचाई 20 सेंटीमीटर है। बताइए आपने गुरुत्वाकर्षण के विरोध में कितना कार्य किया? सारांश, हमने मुक्त पतन अर्थात आसानी से नीचे आना इसके बारे में अध्ययन किया। हमने शक्ति क्या होती है इसे परिभाषित किया और उसे उदाहरणों के द्वारा समझा। ये वो मात्रा है जिसमें कार्य किया जाता है। आप भी इसी प्रकार के प्रयोगों द्वारा शक्ति के विषय में अधिक जान सकते हैं।